भारत विश्व में अव्वल और यूपी देश में टॉप पर। सीएम योगी के इस दावे ने पूरे देश में मचा दी खलबली। सीएम योगी ने अपने बयान में स्टूडेंट्स को लेकर भी बोला था कुछ खास। मुख्यमंत्री yogi aditya nath ने भारत को विश्व की अव्वल और उत्तर प्रदेश को देश की शीर्ष अर्थव्यवस्था बनाने में नागरिकों की भूमिका को महत्वपूर्ण बताते हुए कहा, इस लक्ष्य के प्रति देश के नागरिकों को भी अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। मुख्यमंत्री महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद के 90वें संस्थापना सप्ताह समारोह के शुभारंभ कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए कहा, देश को विश्व की शीर्ष अर्थव्यवस्था तथा प्रदेश को देश में शीर्ष अर्थव्यवस्था बनाने की जिम्मेदारी सिर्फ सरकार की ही नहीं है, नागरिकों को भी इसमें अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। इसके लिए कृषि, शिक्षा, प्रौद्योगिकी समेत सभी क्षेत्रों में अनुसंधान एवं विकास तथा स्टार्टअप पर ध्यान देना होगा। उत्तर प्रदेश में असीम संभावनाएं हैं। ये कृषि प्रधान राज्य है। यहाँ की भूमि सबसे उर्वर है। यहाँ प्रचुर जल संसाधन है। यहाँ की वृद्धि को ही 2 अंकों में लाकर अर्थव्यवस्था को और समृद्ध बनाया जा सकता है। विश्व की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत। आजादी के अमृत महोत्सव में भारत सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ते हुए वैश्विक स्तर पर नए नए प्रतिमान स्थापित कर रहा है। भारत खुद पर 200 साल तक शासन करने वाले ब्रिटिश को पछाड़कर विश्व की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। ये वैश्विक मंच पर भारत की बढ़ती प्रतिभा का प्रमाण है। मुख्यमंत्री ने कहा कि गत 1 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व के 80% संसाधनों का नेतृत्व करने वाले 20 देशों के समूह G20 का नेतृत्व प्रदान किया। नेतृत्वकर्ता के रूप में भारत पूरे विश्व का मार्गदर्शन करेगा। उन्होंने संस्थाओं को सिर्फ शिक्षण तक ही सीमित रहने तथा विद्यार्थियों से प्रतियोगी गतिविधियों में भी शामिल होने की अपील की है। स्टूडेंट्स इसके बिना प्राप्त नहीं कर पाएंगे अपना लक्ष्य। मुख्यमंत्री ने विद्यार्थियों को जीवन में अनुशासन का महत्व समझाते हुए कहा, जिसके जीवन में अनुशासन नहीं होगा वो कभी लक्ष्य नहीं प्राप्त कर सकता है। अनुशासनहीनता व्यक्ति का जीवन पेंडुलम की तरह होता है। अनुशासन की महत्ता को समझते हुए महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद के संस्थापक सप्ताह का शुभारंभ अनुशासन पर्व से होता है। 1932 में महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद की रूपरेखा आजादी की लड़ाई और आजाद भारत की 8 जरूरतों के अनुरूप बनाई गई थी। योगी कभी नकारात्मक भाव के साथ नहीं रहता। मुख्यमंत्री ने कहा, महाराणा प्रताप शिक्षा परिषद की स्थापना ब्रह्मलीन महंत दिग्विजयनाथ ने उस कालखंड में की जब देश आजादी की लड़ाई लड़ रहा था। कई लोगों के मन में यह सवाल था कि आजादी मिलेगी भी या नहीं, पर एक सन्यासी, एक योगी कभी नकारात्मक भाव के साथ नहीं रहता। पुरुषार्थ व कर्म पथ पर आगे बढ़ते हुए परिणाम की चिंता नहीं करता। देश की इस प्रगति गाथा में उत्तर प्रदेश का अहम योगदान होगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित कर प्रधानमंत्री ने देश के सामने एक बड़ा लक्ष्य रखा। ये शिक्षा नीति सर्वांगीण विकास का पथ प्रशस्त करती है। सभी शिक्षण संस्थान राष्ट्रीय शिक्षा नीति से जुड़कर खुद को समाज व राष्ट्र के प्रति दायित्वों के निर्वहन के लिए तैयार करें। सीएम योगी की कही गई इन बातों पर आपकी क्या राय है और क्या आप सीएम योगी की इन बातों से सहमत हैं? अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आया तो शेयर करिए।